हेलो, नमस्कार सभी साथियों को। मैं हरबीर सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 ऑफिशियल में। तो साथियों, चैनल पर नए हैं, इस तरह की और भी ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आपके अपने चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो साथियों, बहुत सारे साथियों के माइंड में एक क्वेश्चन था कि जो अभी आने वाले टाइम में एग्ज़ाम होंगे या नहीं होंगे। तो अब जो एग्ज़ाम है उनकी राह बिल्कुल साफ दिख रही है कि अब एग्ज़ाम धीरे-धीरे होने वाले हैं। चाहे हम किसी भी एग्ज़ाम की बात करें तो धीरे-धीरे सारे एग्ज़ाम अब होने वाले हैं। और इसमें अगर हम बात करें, रीट से कुछ अपडेट निकल के आ रही है। रीट जो 2 September को होने वाला है तो वो 2 September को ही होगा, अभी की जो अपडेट है उसके अकॉर्डिंग। और इसके बाद इसमें जो भी कुछ आगे अगर बदलाव होता है तो उसकी इन्फॉर्मेशन आपको दे दी जाएगी। लेकिन अभी शिक्षा मंत्री ने क्लियर कर दिया कि जो रीट का एग्ज़ाम है, रीट की जो परीक्षा है वो 2 September को ही होगी। तो जो भी अभ्यर्थी अभी रीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप लोग अपनी प्रिपरेशन में लगे रहें। और आपको बताना चाहता हूं कि जो एग्ज़ाम है, ऐसा नहीं सिर्फ रीट, अभी जो भी एग्ज़ाम है तो एग्ज़ाम तो अब कराए जाएंगे। हालांकि सोशल डिस्टेंसिंग इसको मेंटेन रखा जाएगा, वो मेंटेन रखनी पड़ेगी आपको, उसके बाद ही ये सारी चीज़ें होंगी, जैसे मास्क वगैरह और सैनिटाइज वगैरह, ये बहुत सारी जो फॉर्मेलिटीज़ होंगी। और हो सकता है कि एग्ज़ाम सेंटर पे आपको ये, और ये तो होगा ही जहाँ तक है, एग्ज़ाम सेंटर पे आपको बहुत पहले बुलाया जाएगा, जिससे आपको आ, मतलब सैनिटाइज़ वगैरह किया जाएगा और मास्क वगैरह आपको कंपलसरी होगा कि आपको पहनना होगा, ये सारी चीज़ें होंगी। तो जो भी साथी प्रिपरेशन कर रहे हैं अपनी प्रिपरेशन में लग जाइए और आगे जो भी अपडेट होगी इससे जुड़ी हुई वो आप लोगों को दे दी जाएगी। इसके बाद जो भी साथी प्रिपरेशन कर रहे हैं रीट की, तो उनके लिए बताना चाहता हूँ कि आप लोग को ओनली फाइव रुपीज़ पर डे के हिसाब से आप अपनी प्रिपरेशन भी कर सकते हैं, जिसमें आपको daily current affairs, Hindi, English, math, reasoning, GK, psycho, EVS, previous years के क्वेश्चन पेपर और आपको क्लासेस, क्विज वगैरह ये भी हम प्रोवाइड करेंगे। हालांकि क्लासेस फ्री ऑफ कॉस्ट होंगी। तो आप लोग को जो स्क्रीन पे नंबर दिख रहा है इस पे आप मैसेज कर सकते हैं। So thank you very much, best of luck.